ये यात्रियों के लिए है। अगर संभव हो तो बुजुर्ग और गर्भवती महिलाएं यात्रा ना करें। वेब चेक इन अनिवार्य है। ऑनलाइन बोर्डिंग पास हासिल करें। बैगेज टैग डाउनलोड करें, बैग पर लगाएं। मास्क पहनना बेहद जरूरी होगा और दो घंटे पहले airport पर, पर पहुंचना जरूरी है। अगर कंटेनमेंट जोन में रहते हैं तो यात्रा ना करें। और airport पर नियम, मास्क हमेशा पहने रखें। Airport पर थर्मल स्क्रीनिंग जरूर कराएं। एंट्री गेट पर आरोग्य सेतु ऐप का स्टेटस दिखाएं। अगर आरोग्य सेतु ऐप नहीं है तो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भरें। बैगेज ड्रॉप काउंटर पर बैग छोड़ें, संभव हो तो ट्रॉली का इस्तेमाल करें। यात्री को बैगेज की इलेक्ट्रॉनिक रसीद मिलेगी। Airport पर सामाजिक दूरी का ख्याल रखें और airport की सुरक्षा जांच के समय जांच अधिकारी की घोषणाओं का पालन करें। सिर्फ एक कैबिन बैग ले जाने की अनुमति होगी। प्रतीक्षा स्थल पर not to use लिखी कुर्सियों पर बिल्कुल ना बैठें। सैनिटाइजर का इस्तेमाल करते रहें और airport पर बोर्डिंग के समय लिखित सुरक्षा उपायों का करते रहें पालन। बोर्डिंग गेट पर सुरक्षा किट, थ्री लेयर मास्क और सैनिटाइजर मिलेगी। यात्री सैनिटाइजेशन का ख्याल रखें। सहयात्री से करीबी संपर्क से बचें। विमान में शौचालय का इस्तेमाल करने से बचें। और केंद्र सरकार द्वारा हवाई यात्रा की अनुमति देने के बाद सभी राज्य अपने अलग अलग दिशा निर्देश जारी किए हैं। आइए देखते हैं विभिन्न राज्यों ने क्या क्या नियम बनाए हैं। उत्तर भारत से शुरुआत करते हैं। जम्मू कश्मीर में सभी हवाई यात्रा के लिए चौदह दिन का संस्थागत क्वारंटाइन अनिवार्य कर दिया गया है। लद्दाख ने दो उड़ानों के बीच एक घंटे का अंतर रखा है ताकि हवाई अड्डे पर सोशल डिस्टेंसिंग नियमों का पालन हो सके। वेब चेक इन की व्यवस्था, कैमरे के जरिए टिकट स्क्रीनिंग और पर्याप्त मात्रा में सैनिटाइजर की व्यवस्था। चौदह वर्ष से अधिक उम्र के यात्रियों के लिए आरोग्य सेतु ऐप अनिवार्य। यात्रियों को प्रस्थान से दो घंटे पहले चेक इन करना होगा। काउंटर प्रस्थान से एक घंटे पूर्व बंद हो जाएंगे। एयरलाइंस सभी यात्रियों को दस्ताने, सैनिटाइजर और मास्क उपलब्ध कराएंगी। यात्रियों को अपने गंतव्य पर पहुंचने के बाद खुद को चौदह दिन के लिए सेल्फ क्वारंटाइन करना होगा। अब तक प्रत्येक विमान में अधिकतम पचास यात्रियों की अनुमति दी गई है। अगर किसी यात्री में कोरोना के लक्षण पाए जाते हैं तो उनके टिकट को समायोजित किया जाएगा। पंजाब ने सभी हवाई यात्रियों को चौदह दिनों के लिए होम क्वारंटाइन में रहने के आदेश दिए हैं।
उत्तर प्रदेश ने भी सभी यात्रियों के लिए 14 दिन तक होम क्वारंटाइन में रहना अनिवार्य कर दिया है। सभी यात्रियों को reg.upcovid.in website पर रजिस्टर करना होगा। यात्रियों को संदेश भेजा जाएगा, जिसके बाद ही वो हवाई अड्डे से बाहर आ पाएंगे। क्वारंटाइन के छठे दिन कोरोना जांच में नेगेटिव पाए जाने वालों को क्वारंटाइन से बाहर निकलने की अनुमति होगी। सभी होम क्वारंटाइन यात्रियों को घरों के बाहर प्रशासन के पोस्टर होंगे, जिनकी राज्य सरकार निगरानी करेगी। यात्रियों के पास होम क्वारंटीन की व्यवस्था नहीं होने पर सरकार संस्थागत क्वारंटीन की व्यवस्था देगी। मुंबई एयरपोर्ट के पूरी तरह से तैयार होने तक राज्य सरकार न्यूनतम विमानों का संचालन करेगी। अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के स्थानांतरण, चिकित्सीय आपात, छात्रों और जरूरतमंदों को मिलेगी प्राथमिकता। गोवा ने हवाई यात्रियों से कोविड नेगेटिव प्रमाण पत्र साथ लेकर चलने को कहा है। कर्नाटक में महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, दिल्ली, राजस्थान और मध्य प्रदेश से आने वाले यात्रियों के लिए 14 दिन का सेल्फ या संस्थागत क्वारंटाइन अनिवार्य है। 14 दिन के होम क्वारंटाइन के अलावा तमिलनाडु में ई पास पोर्टल से औपचारिक परमिट हासिल करना होगा। तमिलनाडु में एयरपोर्ट पर सभी आने जाने वाले यात्रियों की मेडिकल स्क्रीनिंग की जाएगी। कोरोना के लक्षण दिखाने वाले यात्रियों को जांच और इलाज की सुविधा दी जाएगी। छत्तीसगढ़ ने सभी हवाई यात्रियों के लिए 14 दिन का संस्थागत क्वारंटाइन अनिवार्य कर दिया है। वहीं ओडिशा ने ग्रामीण क्षेत्र में जाने वाले यात्रियों को होम या संस्थागत क्वारंटीन का विकल्प दिया है। पश्चिम बंगाल में कोलकाता एयरपोर्ट पर सोमवार को 170 उड़ानों के लिए सभी व्यवस्थाएं सुनिश्चित की गई हैं। राज्य सरकार ने केंद्र से कोलकाता एयरपोर्ट पर विमानों के आवागमन को 28 मई तक स्थगित करने की मांग की है। कोलकाता एयरपोर्ट पर 700 बेड का क्वारंटीन सेंटर बनाया गया है। राज्य का दूसरा एयरपोर्ट बागडोगरा एयरपोर्ट भी सोमवार से संचालन के लिए तैयार है। पूर्वोत्तर राज्यों में असम ने सभी हवाई यात्रियों के लिए 14 दिनों का संस्थागत या होम क्वारंटाइन अनिवार्य कर।
हैं वो अलाउ किए गए हैं, एक एक बैग बैगेज और एक हैंड बैगेज। इसके साथ साथ ही फ़्लाइट के अंदर किसी भी तरह का जो खाना है वो प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, कोई पेपर उनको नहीं दिया जाएगा। इसके साथ साथ ही और पूरे यात्रा के दौरान जो मास्क है वो उनको पहनना होगा। तो देश भर में जो फ़्लाइट है वो ऑपरेट होना शुरू हो गई हैं। तेजेंद्र, पहली फ़्लाइट पुणे के लिए गई थी चार पैंतालीस पे समय पर वो फ़्लाइट यहाँ से गई है। और इसके साथ साथ ही अगर हम पश्चिम बंगाल की बात करें तो 28 तारीख से पश्चिम बंगाल में भी जो फ़्लाइट है वो ऑपरेट होना शुरू हो जाएंगी। और इसके अलावा 26 मई से आंध्र प्रदेश के लिए भी फ़्लाइट ऑपरेट होना शुरू हो जाएंगी। तो तमाम तरह के दिशा निर्देशों के बाद आखिरकार पूरे देश भर में फ़्लाइट ऑपरेट हो रही हैं। और अभी तक की जो जानकारी हमारे पास तेजेंद्र आई है, सभी फ़्लाइटें समय से चल रही हैं, किसी भी तरह की जो डिले है वो सामने नहीं आई है। तेजेंद्र।
बिल्कुल, सभी फ्लाइट सभी समय पर चल।